पे हमारे शकरपारे बहुत ही खस्ते और बहुत ही कुरकुरे बने हैं और इसका कलर भी बहुत ही अच्छा आया है, देख सकते हैं आप लोग।
Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज मैं बनाने जा रही हूँ शक्कर पारे। शक्कर पारे बहुत ही टेस्टी और बहुत ही खस्ता मैं बनाऊंगी, जिसकी रेसिपी मैं आप लोग के साथ शेयर करूंगी। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं।
यहाँ पे मैंने घी ले लिया है, पानी ले लिया है, पिसी हुई चीनी ले ली है मैंने। चीनी आप बिना पिसा हुआ भी ले सकते हैं, मेरे पास पड़ा था तो मैंने ले लिया। एक बर्तन में मैंने गुनगुना कर लिया है पानी को और उस पर मैं चीनी ऐड कर दूंगी और अच्छे से इसको घोल लूँगी। चीनी में मैंने इलायची को पीस लिया था, ये मेरे पास पहले से ही रखा था। आप इलायची पाउडर बाद में भी ऐड कर सकते हैं। तो ये देखिए अच्छे से इसको मिक्स कर लेना है। मैंने गैस के ऊपर रख दिया है बर्तन को, गैस ऑफ है, और अच्छे से इसको मिक्स कर लूँगी। चीनी पूरी तरह से घुल जाए। देखिए इस तरह से मिक्स कर लेना है बहुत अच्छे से। उसके बाद मैं इसमें घी ऐड कर दूँगी। घी मैं पूरा ही ले लूँगी। तीनों ही मैंने बराबर मात्रा में लिया था, घी, पानी और चीनी। चीनी आप अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। अगर आप ज़्यादा मीठा खाते हैं तो थोड़ा सा ज़्यादा ले सकते हैं। घी डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर लूँगी मैं इसको। ये देखिए चीनी को गुनगुने पानी में ही घोलना है, ठंडे पानी में नहीं घोलना है, बहुत टाइम लग जाएगा। गुनगुने पानी में जल्दी से चीनी घुल जाएगा। तो इसको अच्छे से मैं मिक्स कर लूँगी। ये देखिए मिक्स हो गया है। यहाँ पे मैं हाफ के जी मैदा ले ली हूँ। मैदा को मैंने छान लिया है। ये देखिए अब जो मिक्सचर हमने तैयार किया है उसको थोड़ा-थोड़ा डाल के हम मिक्स कर लेंगे मैदा को। इस तरह से थोड़ा-थोड़ा डालना है और मैदे में मिला लेना है अच्छे से। ये देखिए यहाँ पे मैं थोड़ा सा सूजी ले रही हूँ। सूजी से बहुत ही कुरकुरा और खस्ता हो जाएगा हमारा shakarpara. सूजी ऑप्शनल है, आप चाहे तो ले सकते हैं, ना चाहे तो ना डालिए, कोई ज़रूरी नहीं है। पर सूजी डालने से बहुत अच्छा खस्तापन उस पर आ जाता है, इसलिए मैंने डाला है।
सूजी डालने के बाद मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी इसको। ये देखिए थोड़ा थोड़ा पानी डाल के हमको मिक्स करना है, जो हमने मिक्सचर बनाया था, चीनी, घी और पानी का। ये देखिए, यहाँ पे ये मिक्स हो चुका है, देख सकते हैं आप लोग बहुत अच्छे से। और ऐसे बांध रही हूँ मैं तो ये बन रहा है, इसका मतलब ये तैयार हो चुका है। अब मैं इसको आटे की तरह गूँथ लूँगी। ये देखिए, यहाँ पे डो हमारा रेडी हो चुका है। मैं इसको रेस्ट के लिए रख दूँगी आधे घंटे के लिए। अभी हम यहाँ पे देख लेते हैं, आधा घंटा हो चुका है। तो मैं थोड़ा सा हाथ पे घी लगा लेती हूँ, बिल्कुल थोड़ा सा, और इसको थोड़ा मसल लूँगी मैं इस तरह से। ये देखिए, बिल्कुल सॉफ्ट हो गया है। अब मैं इसको छोटे छोटे पार्ट्स में डिवाइड कर लूँगी इस तरह से। ये देखिए, अब मैं इसको बेल लेती हूँ। आप लोग देख सकते हैं आटा मेरा कितना सॉफ्ट हो गया है, बेलने से पता चल रहा है। ये देखिए, बहुत ज़्यादा पतला या बहुत ज़्यादा मोटा नहीं करना है, मीडियम आपको बेलना है, थोड़ा सा मोटा ही रहने देंगे। थोड़ा सा मोटा रखने से देखने में भी अच्छा लगता है ये, तो बहुत ज़्यादा ही मोटा नहीं करना है और पतला भी नहीं करना है। तो देखिए, मैंने बेल लिया है। अब इसको मैं काट लेती हूँ। आप अपने अकॉर्डिंग कोई भी शेप दे सकते हैं। मैं इसको चौकोर टुकड़ों में काट रही हूँ। आप चाहे तो छोटे-छोटे ढक्कन से भी आप काट सकते हैं, काजू के शेप में या डायमंड शेप में, कैसे भी काट सकते हैं। मैं इसको इस तरह से चौकोर शेप में काट रही हूँ। ये देखिए, यहाँ पे मैंने इसको काट लिया है और कढ़ाई भी मैंने रख दी है ऑयल डाल के। तेल हमारा गर्म हो चुका है और ये देखिए मैं इस पर डाल दूँगी जो हमने shakarpara बनाया है।
गैस का फ्लेम मैंने मीडियम रखा है, हाई नहीं रखा है। इसको मीडियम फ्लेम में ही हम सिकने देंगे ताकि अंदर से अच्छी तरह से सिक जाए। ये देखिए मैंने डाल दिया है। अभी इसको सिकने देंगे। यहाँ पे एक बार हम चेक कर लेते हैं इसको। गैस का फ्लेम मीडियम ही रखा है मैंने। यहाँ पे आप देख सकते हैं कलर चेंज हो चुका है और shakarpara हमारा सिक चुका है। तो मैं इसको निकाल लूँगी एक प्लेट में। ये देखिए कितना अच्छा कलर आया है, बहुत ही कुरकुरा बना है ये। ये देखिए बाकी के बचे हुए भी मैं डाल देती हूँ, इसको भी सेक लेते हैं हम। मैंने मीडियम फ्लेम में ही सेका है, गैस का फ्लेम हाई मैंने नहीं किया है। ये देखिए ये भी हमारा सिक चुका है, मैं इसको भी निकाल लेती हूँ। ये देखिए सारे sakarpare हमारे रेडी हो गए हैं, देख सकते हैं आप लोग। यहाँ पे हमारा shakarpara बन के तैयार है। तो आप लोग भी ज़रूर ट्राई करिएगा। मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो एक लाइक ज़रूर करिएगा। तो मैं मिलूँगी अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।